अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को चूड़ीदार की कटिंग करना बताऊंगी क्रॉस कपड़े में। देखिए, हम दो मीटर कपड़ा ले सकते हैं, लेकिन ये कपड़ा हमने अढ़ाई मीटर लिया हुआ है क्योंकि इसमें हमने कुर्ती कट करके बचा हुआ कपड़ा इस तरह टू फोल्ड करके रख दिया हुआ है। देखिए, ये कपड़ा हमने इस तरह टू फोल्ड करके रखा हुआ है। अब हम इसे अम्ब्रेला फ्रॉक की तरह बिछा लेंगे। देखिए, इस तरह हम कपड़े को फोल्ड करते हुए जिस तरह हम अम्ब्रेला फ्रॉक के लिए बिछाते हैं बिल्कुल उसी तरह हम इस कपड़े को फोल्ड कर लेंगे क्रॉस तार में। देखिए, इस तरह हमने अम्ब्रेला फ्रॉक की तरह इस कपड़े को बिछा लिया है। इस तरह देखिए, ये इस तरह ये इसका जो किनारा है ये इस तरह है और ये नीचे के हिस्से में टू फोल्ड है। यहाँ पर हमने इस तरह फोल्ड कर दिया है। फोर फोल्ड कपड़ा बन चुका है। अब हम इसमें सी हुई चूड़ीदार यानी कि जो हमारे पास सी हुई चूड़ीदार है, इस चूड़ीदार को हम इस पर रखते हुए कटिंग करेंगे। तो देखिए, इसका रखने का तरीका किस तरह है। देखिए, जो नोक का हिस्सा है इस पर हम इस तरह नीचे का शलवार का हिस्सा रखेंगे और ऊपर की तरफ इस तरह रखेंगे। हम इसे रखते हुए अच्छे से रख लेंगे इसे। देखिए, जहाँ हमारा चारों तरफ बराबर कपड़ा है यानी कि जहाँ नोक निकली हुई है उस पर हम नीचे का पैचों का हिस्सा रख देंगे। इस तरह हम अच्छे से चूड़ीदार शलवार को इस पर फोर फोल्ड करते हुए रख लेंगे सी हुई शलवार को। अब हम इसके किनारे से चौक का निशान लगाएंगे। इस तरह हम चौक का निशान लगाते हुए जाएंगे इसमें। देखिए, ये जो हमारी बेल्ट है, ये बेल्ट के पास से भी हम इस तरह निशान लगा लेंगे। हमने चारों तरफ ये बेल्ट को हम इस तरह मोड़कर ऊपर की तरफ भी हम निशान लगा लेंगे इस तरह। देखिए, इस तरह हमने चारों तरफ निशान लगा लिया है। लेकिन ये रेडी शलवार, रेडीमेड शलवार है तो ये बहुत फिटिंग है, इसलिए हम इसमें जो मार्जिन है ये एक्स्ट्रा लेंगे, दो दो इंच हम मार्जिन रखेंगे क्योंकि ये रेडीमेड शलवार बहुत ज़्यादा ही फिटिंग है। इसे हम लूज करेंगे और अंदर का मार्जिन का भी निशान लगा लेंगे। देखिए, इस तरह हमने चारों तरफ दो दो इंच माया लगा लिया है। नीचे पैचों के पास तक हमने इस तरह निशान लगा लिया है सी हुई तरह शलवार को रखते हुए। देखिए, ये जो शलवार है ये बेल्ट वाली है तो इसमें हमने इसे इस बेल्ट को इस तरह मोड़कर रखा हुआ है। अब हम बेल्ट अलग से कट करेंगे। इसमें हमने हर तरफ माया लगा कर ले लिया है। अब हम इसे कट कर लेंगे। देखिए, हमने इसे कट कर लिया है इस तरह। अब हम इसमें देखिए इस तरह क्रॉस करने से हमारे ये दो जॉइंट आते हैं। इसे इसे हम कपड़े से कपड़ा रखते हुए इसे जॉइंट को भी कट कर लेंगे। ये जो बचा हुआ कपड़ा है ऊपर का हिस्से का, इसे हम इस तरह सही से घड़ी करके रखते हुए इस जॉइंट पे रखेंगे। देखिए बिल्कुल कोर पे, यानी कि किनारे पे किनारा मिलना चाहिए। इस तरह देखिए ये किनारा है, इस किनारे को हम इस किनारे पर रखते हुए इसे इस तरह कट कर लेंगे। देखिए इस तरह रखने से जॉइंट समझ में नहीं आता है, इसलिए हम इसे कपड़े पर, कपड़े को नीचे रखेंगे और इस जॉइंट को इसके ऊपर रखेंगे। इस तरह टू फोल्ड कपड़ा हमने लिया हुआ है, इसे इस तरह रखते हुए हम कट करेंगे। देखिए इस तरह बिल्कुल। देखिए ये जो किनारा है, ये किनारे के बिल्कुल नीचे हमने हाफ इंच कपड़ा रखते हुए इधर भी और ये नीचे की साइड भी किनारे के नीचे कपड़ा रखते हुए अब हम इसे बाजू से इसके किनारे से कट कर लेंगे इस तरह। जिस तरह हमारा वो जॉइंट है, ऊपर का कपड़ा है, उसी तरह हम इसे कट कर लेंगे। अगर आपके कपड़े में चौड़ाई कम है तो ये चार जॉइंट निकलती है। ये कपड़ा ज़्यादा है, चौड़ा है, यानी कि इसकी जो पन्ना है ये बहुत चौड़ा है, इसलिए इसमें सिर्फ दो जॉइंट निकले हैं। कोई कोई शलवार में चार जॉइंट भी निकलते हैं। देखिए इस तरह हम अब नीचे से जो कपड़ा रखे हुए थे इसे इस तरह कट करके ऊपर रख देंगे और अब हम इसे यहाँ कट लगाएंगे। देखिए इसे इस तरह चारों पदर कपड़ा पकड़ते हुए ऊपर की तरफ छोटा सा एक कट लगाएंगे। ये कट हम इसलिए लगाते हैं ताकि हमें ये ऊपर का हिस्सा है और ये किस तक का हिस्सा है ये याद रहने के लिए, जॉइंट लगाने के लिए इस तरह हम इसे कट लगाते हैं। अब हम शलवार हमारी इस तरह कटिंग हो चुकी है। ये हमारी शलवार पूरी कट हो चुकी है नीचे का हिस्सा। अब हम इसका बेल्ट का हिस्सा भी इसी तरह कपड़े पर कपड़ा रखते हुए कट करेंगे। देखिए हमने बचे हुए कपड़े को टू फोल्ड करके बिछा लिया है इस तरह। अब हम इसके ऊपर बेल्ट रखेंगे। ये टू फोल्ड कपड़ा है, इसी के ऊपर हम सी हुई बेल्ट रख देंगे। बेल्ट रखते हुए हम बेल्ट को रखते हुए इस तरह यहाँ पर हमने एक इंच माया लिया हुआ है अंदाजे से, और यहाँ पर भी हमने एक इंच माया लिया हुआ है क्योंकि ये हमारी तैयार बेल्ट है और हमें सीकर इसके साइज के हिसाब से करना है। ऊपर की तरफ हमने डेढ़ इंच माया लिया हुआ है नेफे का। अब हम इस बेल्ट को कट कर लेंगे। देखिए हमने इस बेल्ट को कट कर लिया है, हमारी चूड़ीदार कट हो चुकी है। अब हम इसकी रुमाली यानी कि जो बीच में मैनी लगाते हैं वो मैनी को कट करेंगे। ये रेडीमेड शलवार के अंदर मैनी नहीं है, ये बीच में बहुत जल्दी फट जाती है, इसलिए हम इसमें चूड़ीदार में मैनी भी लगाएंगे। देखिए मैनी कट करने के लिए हमने इस तरह टू फोल्ड कपड़ा लिया हुआ है। इस तरह मैं किनारे का कपड़ा इसलिए लेती हूँ क्योंकि इसके अंदर तागे नहीं निकलते, वरला करना कराने की ज़रूरत भी नहीं रहती है। एक साइड इसलिए किनारे का कपड़ा लिया जाता है। अब हम इसे इस तरह फोल्ड करते हुए इस तरह कट कर लेंगे। लेकिन अगर आपको साइज के हिसाब से देखना है तो हम इसमें साइज भी रखते हुए बताएंगे। किनारे की तरफ हम आठ इंच रखेंगे देखिए हमारे किनारे के कपड़े पर हमने आठ इंच का टेप ले लिया है। अब हम इसे ऊपर से इस तरह हाथ रखते हुए इसे तीन इंच का फोल्ड कर देंगे। तीन इंच का या फिर आप अढ़ाई इंच का भी कर सकते हैं। देखिए हमने इस पे यहाँ पर तीन इंच का फोल्ड इस तरह कर दिया है। अब हम इसके किनारे से निशान लगाएंगे मैनी कट करने के लिए। इस तरह हम किनारे से निशान लेते हुए नीचे की तरफ भी निशान लगाएंगे। देखिए इस तरह हम इसे किनारे से इस तरह कट कर लेंगे। ये हमारी तैयार चूड़ीदार को हमने कपड़े पर रखते हुए चूड़ीदार कट कर चुके हैं। देखिए अगर आप रुमाली नहीं लगाना चाहते, यानी कि बीच में मैनी नहीं लगाना चाहते तो नहीं भी लगा सकते हैं। तो इस तरह ये हमारी चूड़ीदार कट हो चुकी है। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में इसकी stitching बताऊंगी। हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video.